सब्सक्राइब चानल तो गेट आर वीडियो फिर्स्ट हिट थे बेल आइकोन और गेट नोटिफाइब फर एवरी वीडियो देखें हम आपके लिए एक और पनीर स्लाइस मिशिन लेके आएं और ये पूरा SS 304 में बना हुआ है इसमें SS की वायर और ये पनीर के ब्लोक है अब हम इसको उपर से नीचा की और लेके आएंगे और ये देखिए मैं स्लाइस पीच आपको दिखाँगा कि ना बड़ा बारिकी से इसको काट गया है और यह वाला स्लाइस पीच देखिए पनीर को मिस तरी के स्लाइस कर सकते हैं और यह पूरी मशीन आपकी SS 304 में बनी हुई है और यह में शाथ में निमेटिक कंप्रेसर वाली मशीन भी है जिसमें सिंगल से लेंडर और यह कंप्रेसर लगा हुआ है आप यह पनीर के ब्लोक कर देखिए आप अब हम इसको दुबारा से कट करेंगे कि मैं दुबार से स्कुर्स करूंगा एकर यह यह स्लाइस किया और यह वाला फिस्ट देखिया अब इसको आप लाट्यूम पेकिंग कर सकते हैं स्लाइस करने के बाद में तो यह पूरा फूर गरेर है एस स्थ्रील फोर्वर का है और यह देखिए चिए पेस यह पनिर नुमेटिक प्राइश मशीन है यह इसका अप्रेसर है जो एर पास्ट करेगा और इसमें यह कंट्रोलर अमने लगा हुआ है यहां से आपकी एर पासिंग होगी फ्लेक्सिबल प्यूश्टी पाइप की तुरू अपके आएगी और यह कंट्रोलर है और इसमें प्रे से सब्सक्राइब प्रेइस करेंगे तुरुश फिंडर्फ प्रेस्ट होगा एर के फ्लेशं से और बीस मिंट सक में निकाल कराया है यहां से हम अपना पनीर निकाल लेंगे यह पनीर जो है आपका बारी जो कपड़ा होता है छेने वाला वो कपड़े में बंदा हुआ रहेगा और स्क्वेर ब्लोग में आएगा और वापिस हम दूसरा श्लोट डाल के इसमें डाल देंगे और दुबारा से उसको फ्रेश कर देंगे मशीन को खरीदने के लिए स्क्रीन पर दिखाए गए नमबर 89, 27, 37, 77 या 99, 11, 35, 15 पर कॉल करे या आप हमें इमेल भी कर सकते हो अधिक जानकारी के लिए planetbaba.com या kingfotakeindustries.com पर विजिट करे और अधिक जानकारी के लिए वीडियो के दिस्क्रिप्शन को देखे यदि आपको दूर की मशीन जैसे बल्क, मिल्क कूलर, मिल्क ATM मशीन, खोया मेकिंग मशीन, घी मशीन, दही मेकिंग मशीन, मिल्क प्रोसेसिंग प्लाट, मिल्क क्रीम सेपरेटर, मिल्क अनलाइचर, दूर की बोतले, दही के टपदे, मिक पाउच पैकिंग मशीन, रोड मि टैंकर स्टील टैंकर वाटर टैंकर आधी मशीन भी हम निर्माता है हम मशीनों के मनुफक्चर है वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ